मेरे प्यारे दोस्तों को नमस्कार, मैं तो संस्था हूँ Vinay study can से आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक लाया हूँ। दोस्तों यह टॉपिक है बाल विकास एवं शिक्षण शास्त्र के। अगर आप CTET CGTET के एग्जाम दिला रहे हैं तो आ जाइएगा मेरे साथ Vinay study can के साथ, पूरा बाल विकास क्लियर कर देंगे आज। तो चलिए चलते हैं, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन है, किशोरावस्था प्रारंभ होती है कब होती है? ऑप्शन ए दस वर्ष की आयु से, बी सोलह वर्ष की आयु से, सी बारह वर्ष की आयु से, डी अठारह वर्ष की आयु से। अगर आपको पता हो तो जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, पूरा कमेंट बॉक्स भर दीजिएगा। दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा बारह वर्ष की आयु से। मैं बता दूं कि शैशवावस्था होता है जन्म से सात वर्ष तक, और बाल्यावस्था होता है सात से बारह वर्ष तक, और किशोरावस्था होता है बारह से अट्ठारह वर्ष तक, प्रौढ़ावस्था होता है बारह अठारह से चालीस वर्ष तक। दोस्तों इस प्रकार अवस्थाएं होती हैं, तो अपने नोटबुक निकाल लीजिएगा और नोट करते जाइएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। पूर्णतः प्रकार्यशील व्यक्ति का संप्रत्यय किसने दिया? बताइएगा। पूर्णतः प्रकार्यशील व्यक्ति का संप्रत्यय किसने दिया? Option A Carl Rogers, B Freud, C Francis Galton, D Ivan Pavlov. बताइएगा इसका आंसर। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों A Carl Rogers. Next question है, निम्न में से किसने बच्चों में वस्तु स्थैर्य के विकास को समझने में सहायता की है? वस्तु स्थैर्य बोल रहे हैं, बताइए दोस्तों। Option A पियाजे, B Festinger, C Erikson, D Bellak. इसका आंसर हो जाएगा ए पियाजे ने। पियाजे ने कहा कि वस्तु स्थैर्य का विकास समझने में सहायता होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य बच्चे के साथ साथ चलता है, उसके मुड़ने का अनुकरण करता है और बच्चे की बात सुनता है, यह कथन बालक की किस लक्षण की ओर इंगित करता है? बताइएगा। ऑप्शन ए पराहम केंद्रीयता, बी केंद्रीयता, सी राजीव चिंतन, सॉरी सजीव चिंतन, डी वस्तु स्थैर्य। बताइए दोस्तों, जब सूर्य के साथ साथ बच्चे चलते हैं, जब वो मुड़ता है तो मुड़ते हैं, है ना, उसका अनुकरण करते हैं, तो यह क्या होगा? यह होगा सजीव चिंतन, क्योंकि वह सजीव की तरह कार्य कर रहा है, वह सोच रहा है कि, इंगित कर रहा है कि वह सजीव है, है ना, मेरा अनुकरण कर रहा है। ये सब चीज ये क्या आ जाएगा? सजीव चिंतन में आ जाएगा।
प्राहम केंद्रितता नहीं होगा, केंद्रितता नहीं होगा, वस्तुस्थैर्य नहीं होगा, यह होगा सजीव चिंतन होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने यह दावा किया कि सभी भाषाओं में होने वाले कुछ सार्वभौमिक गुण जन्मजात होते हैं? क्या होते हैं? भाषाओं में, सभी भाषाओं के सर्वांगीण गुण, सर्वांगीण जो गुण हैं जन्मजात होते हैं। किसने कहा है? Option A B F Skinner, B Albert Bandura, C Noam Chomsky, D E C Tolman. दोस्तों मैं बता दूं कि सार्वभौमिक जहां भी दिखे वहां आप लगा दिएगा नोम चॉम्स्की, क्योंकि स्थिर सार्वभौमिक ये क्या है, नोम चॉम्स्की की है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्रायड के अनुसार निम्न में से कौन सी विकास अवस्था में बच्चे का ध्यान जननांगों की तरफ जाता है? बताइएगा। ऑप्शन ए मुखी, बी गुदी, सी लैंगिक, डी प्रसुप्ति। इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा, अगर आपको पता हो जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। इसका आंसर हो जाएगा सी लैंगिक विकास की ओर। जब फ्रायड के अनुसार फ्रायड बोलते हैं कि विकास अवस्था में बच्चे का ध्यान, जैसे कि विकास अवस्था होता है तो एक लैंगिक से अपने विपरीत लैंगिक से, है ना, तो इसका विकास लैंगिक की ओर जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा बच्चों हेतु वेक्सलर बुद्धि मापनी की एक निष्पादन मापनी है? एक बार और पढ़ लेते हैं। निम्न में से कौन सा बच्चों हेतु वेक्सलर बुद्धि मापनी की एक निष्पादन मापनी है? ऑप्शन ए अंकगणिति, बी सदृशता समानता, सी शाब्दिक तर्क, डी चित्रपूर्ति। बताइएगा। यहाँ पर दिया गया है अंकगणिति, तो अंकगणिति बुद्धि मापनी एक निष्पादन मापनी है, यह निष्पादन मापनी नहीं है, इसकी बुद्धि मापनी होता है, है ना। तो यहाँ पर आपको अंकगणित के माध्यम से नहीं माप सकते। सदृशता, शाब्दिक तर्क, यह होता है चित्र के माध्यम से, चित्र पूर्ति के माध्यम से होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाल मनोविज्ञान का खालिद सिद्धांत प्रारंभ के चार पाँच वर्षों के अनुभवों पर आधारित होता है। क्या होता है बाल मनोविज्ञान का, बताइएगा दोस्तों। जब बाल मनोविज्ञान का होता है खाली स्थान सिद्धांत प्रारंभ चार पाँच वर्षों के अनुभवों के साथ, वह क्या होता है, मनोविश्लेषण होता है। आंसर ए मनोविश्लेषणात्मक हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, A biographical sketch of infant किसने लिखी है? Option A Prior, B Senn, D sorry C Darwin, D Stern. बताइएगा दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा डार्विन ने। A biographical sketch of infant किसने लिखी है? तो वो हो जाएगा ये डार्विन का हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानकीकृत परीक्षण का अर्थ है क्या है? ऑप्शन ए विश्वसनीयता, बी वैधता, सी मानक, डी उपरोक्त सभी। इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा, जब मानकीकृत परीक्षण का अर्थ क्या होता है, मानव को है ना, तो विश्वसनीयता भी होना चाहिए, वैधता भी होना चाहिए और मानक चिन्ह भी होना चाहिए। तो इसमें क्या हो जाएगा आंसर? डी उपरोक्त सभी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मनोवैज्ञानिक के अनुसार विकास एक सतत और धीमी प्रक्रिया है? देखिए यहाँ पर भी मैंने आपको बता दिया था कि सतत, धीमी और सार्वभौमिक आए तो किसको डाल देना चाहिए? ऑप्शन दिया है कासनिक, बी पियाजे, सी स्किनर, डी हार्ला। बताइए सतत और धीमी प्रक्रिया किसकी है? दोस्तों यह प्रक्रिया है स्किनर की। किसकी? स्किनर की। और सार्वभौमिक आ जाएगा तो क्या डालोगे? नॉम चॉम्स्की डालोगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। व्यक्तित्व विकास की अवस्था है, व्यक्तित्व की विकास क्या है, अवस्था क्या है उसकी बताइएगा। ऑप्शन ए अधिगम में वृद्धि, व्यक्तिवृत्त अध्ययन, सी उपचारात्मक अध्ययन, डी इनमें से कोई नहीं। दोस्तों जब व्यक्ति की विकास की अवस्था बढ़ती है तो क्या होती है? उसके सीखने की अवस्था बढ़ती है, और सीखने की अवस्था बढ़ती है तो क्या बढ़ती है? उसकी बुद्धि बढ़ती है। क्या बढ़ती है? उसकी बुद्धि बढ़ती है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए आंसर हो जाएगा अधिगम एवं बुद्धि। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, विकास में वृद्धि से तात्पर्य है, बताइएगा क्या तात्पर्य है? ऑप्शन ए ज्ञान में वृद्धि, बी समय में वृद्धि, सी वजन में वृद्धि, डी आकार सोच समझ कौशलों में वृद्धि। जब विकास में वृद्धि से तात्पर्य है, विकास में जब वृद्धि होता है तो क्या क्या बढ़ता है? ज्ञान में बुद्धि भी बढ़ती है, संवेग में वृद्धि भी होती है, वजन में भी वृद्धि होती है, आकार सोच समझ कौशलों की वृद्धि बताइए किसकी होती है? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा आकार सोच समझ कौशलों में क्या है? वृद्धि होती है जब विकास में वृद्धि होती है। यहाँ पर विकास पूछा गया है तो विकास में क्या आएगा? आकार सोच समझ कौशलों में विकास आएगा, है ना।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, तनाव और क्रोध की अवस्था है शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था, वृद्धावस्था। आपको मैंने बता दिया था पहले ही, पहले टॉपिक में कि तनाव और क्रोध यह कौन सा है, बताइए। इसका आंसर साफ साफ हो जाएगा दोस्तों सी, किशोरावस्था में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बालक का विकास परिणाम है वंशानुक्रम, वातावरण, सी वंशानुक्रम और वातावरण की अंतःक्रिया, आर्थिक कारकों का। बताइए बालक का विकास बोला गया है दोस्तों, इसका आंसर क्या होगा? कमेंट बॉक्स पूरा कमेंट भर दीजिएगा। इसका आंसर हो जाएगा सी, वंशानुक्रम व वातावरण की अंतःक्रिया होती है तब बालक की क्या होता है, विकास होता है, तब उसका परिणाम निकलता है। जब हमारे वंशानुक्रम है और वातावरण है, हमारे आसपास के वातावरण है, वह क्रिया करती है, तब क्या होता है, विकास होता है और विकास का परिणाम निकलता है। वंशानुक्रम से नहीं निकलता है, एक ही से न वातावरण से ही नहीं निकलता, दोनों की जब अंतःक्रिया होती है तब क्या होता है, विकास का परिणाम निकलता है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक विकास का क्षेत्र है। ऑप्शन ए स्नायुमंडल, बी स्मृति, सी अभिप्रेरणा, डी समायोजन। शारीरिक विकास कैसे होता है बताइए। स्मृति ये तो नहीं है, अभिप्रेरणा ये भी नहीं है, समायोजन ये भी नहीं है, ये सब मानसिक विकास है। आ, आ जाएगा दोस्तों इसमें ए स्नायुमंडल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्याम पट लिखते समय सबसे महत्वपूर्ण क्या है? अच्छी लिखावट, लेखन में स्पष्ट स्पष्टता, बड़े अक्षरों में लिखना, छोटे अक्षरों में लिखना। बताइएगा क्या है दोस्तों। मैं बता दूं कि लेखन में स्पष्टता, बड़े अक्षरों में लिखना, छोटे अक्षरों में लिखना, यह सब केस में आ जाएगा, अच्छी लिखावट में आ जाएगा। जब अच्छी लिखावट दिया गया दोस्तों तो इन सबको साइड करके हम आंसर डाल देंगे अच्छी लिखावट। जब अच्छी लिखावट होगा तो लेखन में स्पष्टता आएगा और नियम के अनुसार बड़े अक्षर भी होंगे और छोटे अक्षर भी होंगे। जब एक अच्छी लिखावट होगी तो आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, आंसर हो जाएगा ए, अच्छी लिखावट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर के आकार में वृद्धि होती है, क्यों होती है? ऑप्शन ए शारीरिक और गत्यात्मक विकास, बी संयोगात्मक विकास, सी संज्ञानात्मक विकास, डी नैतिक विकास। बताइएगा शरीर शरीर के आकार में वृद्धि कब होती है, आपसे पूछा गया है, बताइए दोस्तों। जब आंसर ये हो जाएगा शरीर और गत्यात्मक विकास होती है तो वृद्धि होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के अनुसार संवेदी क्रियात्मक अवस्था होती है। संवेदी क्रियात्मक अवस्था कब होती है? ऑप्शन ए जन्म से दो वर्ष तक, बी दो से सात वर्ष तक, सी सात से ग्यारह वर्ष तक, डी ग्यारह से सोलह वर्ष तक। बताइएगा संवेगी पूछा गया दोस्तों, तो संवेगी को बोला जाता है शैशव बाल्यावस्था। लेकिन तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा, बताइएगा, आपको पता रहता है जरूर कमेंट बॉक्स में फटाक से कमेंट कर दीजिएगा। इसका आंसर हो जाएगा जन्म से दो वर्ष तक। निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? ऑप्शन ए लड़के अधिक बुद्धिमान होते हैं, लड़कियां अधिक बुद्धिमान होती है, बुद्धि का लिंग से संबंध नहीं है, सामान्य लड़के लड़कियों से अधिक बुद्धिमान होती है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर भेदभाव को हटा देना है, नकारात्मक को हटा देना है, एक दूसरे से तुलना करने को हटा ही देना है। तो यहाँ क्या क्या हट जाएगा? लड़कियाँ अधिक बुद्धि होती है गलत, लड़कियाँ अधिक बुद्धिमान होती है गलत, बुद्धि लिंग बुद्धि का लिंग से कोई संबंध नहीं है, सही हो सकता है, सामान्य लड़के लड़कियों से अधिक होती है, ये भी गलत। तो आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? आंसर सी हो जाएगा। आपको ये देखना है कि नेगेटिव को हटा ही देना है सीधा सीधा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आगे बढ़ते हैं। परामर्श का उद्देश्य है, ऑप्शन ए बच्चों को समझना, बी बच्चों की कमियों के कारण पता करना, सी बच्चे को समायोजन में सहायता करना, डी उपरोक्त सभी। बताइएगा परामर्श कैसे दोगे आप बच्चे को? जब आप, आप एक टीचर बन जाओगे तो बच्चों को समझाओगे, समझाओगे जरूर है, बच्चों की कमियों के कारण पता करोगे, हाँ कारण भी पता करोगे उसकी कमी कैसा है, बच्चों को समायोजन में सहायता करो करना पड़ेगा। जब आप बच्चे को समायोजन में सहायता नहीं करोगे कैसे पता करेंगे भी? तो यह इसका आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा डी, उपरोक्त सभी हो आएगा दोस्तों इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बच्चों में नैतिकता की स्थापना के लिए सर्वोत्तम मार्ग है। बताइए क्या सर्वोत्तम मार्ग है नैतिकता की स्थापना के लिए? ऑप्शन ए उन्हें धार्मिक पुस्तक पढ़ना, शिक्षा का आदर्श रूप में व्यवहार करना, सी उनका मूल्य शिक्षा पर मूल्यांकन करना, डी उन्हें प्रातःकालीन सभा में उपदेश देना। देखिए दोस्तों, उन्हें धार्मिक पुस्तक पढ़ना ये कहाँ पर सही होगा भाई बताइए? यह तो गलत होगा, किसी एक धर्म पर आप पुस्तक नहीं पढ़ सकते। शिक्षक का आदर्श रूप में व्यवहार करना ये सही है। उनका मूल्य शिक्षक मूल्यांकन, जहां पास मूल्यांकन आया आप वहां काट दो, अगर पॉजिटिव पूछा गया है तो दोस्तों तो ये भी गलत होगा। उन्हें प्रातःकालीन सभा में उपदेश देना, क्यों सभा में उपदेश दोगे उसके बिना मतलब के? क्या सभा में उपदेश दोगे भाई? ये भी गलत हो जाएगा। आंसर क्या होगा दोस्तों? आंसर बी हो जाएगा, शिक्षक का आदर्श रूप में व्यवहार करना बच्चों के साथ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। शिक्षा में फ्रोबेल का महत्वपूर्ण योगदान था विकास का, खालिस्तान विकास का, किसका बताइए? फ्रोबेल पूछा गया है यहाँ पर। ऑप्शन ए व्यावसायिक school, public school, kindergarten school, Latin school. बताइए दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा सी किंडरगार्टन स्कूल। फ्रोबेल का महत्वपूर्ण योगदान था किंडरगार्टन स्कूल में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं।
एक अच्छा अध्यापक विद्यार्थियों के मध्य बढ़ावा देता है। ऑप्शन ए प्रतियोगिता की भावना का, सहयोग की भावना का, प्रतिद्वंदिता की भावना का, तटस्थता की भावना का। बताइए, एक अच्छा अध्यापक हो आप, आप अपने ऊपर लेकर सोचिए, आप एक अच्छे अध्यापक हो, विद्यार्थियों के मध्य क्या बढ़ावा दोगे? बताइएगा क्या बढ़ावा दोगे? प्रतियोगिता की भावना दिखाओगे, प्रतियोगिता की दिखाओगे, लेकिन यह क्या है, नेगेटिव में आ जाएगा। सहयोग की भावना इस पॉजिटिव है, प्रतिद्वंदिता की भावना ये भी नेगेटिव में आ जाएगा आपका, तटस्थता की भावना ये भी नेगेटिव है। दोस्तों आप प्रतियोगिता दिखाओगे, कहीं हद तक ये पॉजिटिव आता है प्रतियोगिता, लेकिन यहाँ पर पूछा गया है सहयोग की भावना पूछा गया है, तो दोस्तों आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, सहयोग की भावना। जहाँ पर सहयोग की भावना दिया गया है तो प्रतियोगिता यहाँ पर गलत हो जाएगा, तो आंसर क्या हो जाएगा, बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षक का अति महत्वपूर्ण उद्देश्य है। ऑप्शन ए आजीविका का कमाना, बी बच्चे का सर्वांगीण विकास, सी पढ़ने एवं लिखना सीखना, डी बौद्धिका का विकास। बताइए दोस्तों, जहां पास आपको दिखे, जहां पास आपको क्या दिखे बताइए, क्या दिखे, क्या दिख रहा है इसमें? बच्चे का सर्वांगीण विकास। उसके बाद सबको साइड कर देना है। क्या कर देना है? सबको साइड कर देना है। जहां पर सर्वांगीण विकास दिखे वही आंसर होगा बी। यह बाल विकास का सिद्धांत है। <laughs> चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। खाली स्थान तथा खाली स्थान की विशिष्ट अन्योन्यक्रिया का परिणाम विकास के विविध मार्गों का निष्कर्षों के रूप में हो सकते हैं। क्या हो सकते हैं? ऑप्शन ए वंशानुक्रम, पर्यावरण, चुनौतियां या सीमाएं, स्थिरता, परिवर्तन, खोज या पोषण। बताइए दोस्तों क्या होगा इसका आंसर? आप भी कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। वंशानुक्रम तथा पर्यावरण की विशिष्ट अनुक्रिया का परिणाम विकास के विविध मार्गों का निष्कर्षों के रूप में क्या होता है, रूप में होता है। वंशानुक्रम और पर्यावरण, यहाँ पर वंशानुक्रम आ जाएगा और पर्यावरण आ जाएगा। जब वंशानुक्रम और पर्यावरण अंतःक्रिया होता है, आपको पहले भी बता चुका है, तो आंसर क्या हो जाएगा, वंशानुक्रम और पर्यावरण आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार की कंप्यूटर आधारित अधिगम प्रक्रिया के माध्यम से छात्रों को सीखने के लिए आईटी स्कूल योजना वर्ष खाली स्थान में शुरू किया गया। बताइए किसमें शुरू किया गया दोस्तों? यहाँ शुरू किया गया, बता सकते हो आप भी। इसका आंसर हो जाएगा सी, 2004 में शुरू किया गया। धन्यवाद दोस्तों मेरे इस वीडियो को देखने के लिए। यह वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। धन्यवाद।